आज की कहानी है महान व्यंग्यकार हरिशंकर_परसाई जी की रचना भेड़ और भेड़िया। ये कहानी इतना महत्वपूर्ण है कि आज की राजनीतिक व्यवस्था पर एक व्यंग्य और एक तंज है। कहानी शुरू होती है कि वन क्षेत्र के कुछ भेड़ ये तय करते हैं कि अब यहाँ पर लोकतंत्र स्थापित होगा। लोकतंत्र अर्थात कि राजा का चुनाव किया जाएगा। इसी क्रम में भेड़ों के बीच में खुशी की लहर दौड़ जाती है कि अब तो सब कुछ होगा, जियो और जीने दो का कानून यहाँ पर लागू होगा। लेकिन भेड़ियों के बीच में दुख का माहौल फैल जाता है। भेड़िए ये सोचते हैं कि जब लोकतंत्र स्थापित होगा तो हम भेड़ों का शिकार कैसे कर पाएंगे। इसी बीच में भेड़िया काफ़ी चिंतामग्न था, अर्थात चिंता में डूबा हुआ था। तभी उसके बीच एक बूढ़ा और अनुभवी सियार आता है। आप सभी जानते हैं कि भेड़िए के साथ में सियार होता ही होता है और वो काफ़ी चतुर भी होता है और भेड़िए के द्वारा भक्षण किए गए मांस को खाने के बाद हड्डियों में जो कुछ बचा होता है वो सियार ही तो खाता है। तो सियार ने भेड़िए से कहा कि महाराज, आप इतना चिंतामग्न क्यों हैं? भेड़िया ने कहा, अब प्रजातंत्र स्थापित हो जाएगा तो हमारी देखभाल कौन करने वाला है? सियार ने कहा, महाराज तो आप चिड़िया खाने क्यों नहीं चले जाते हैं? उसने कहा कि वहाँ पर अब हमें कौन पूछता है। कहा, आप अजायब घर चले जाइए। कहा कि वहाँ तो मनुष्य ही रहते हैं। कहा कि आप सर्कस में चले जाइए, वहाँ पे रिक्ष और शेर को ही पूछा जाता है। भेड़िया काफ़ी दुखी था। सियार ने अपनी आंख बंद करके ऊपर की ओर देखते हुए आंख खोल करके मंद मंद मुस्कुराते हुए कहा, जैसे उसे किसी दिव्य शक्ति का सामना हो गया हो। उसने मुस्कुराते हुए कहा, महाराज मेरे पास एक उपाय है, आपको मेरी बातों पर चलना होगा। भेड़िया के पास में कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए उसने हामी भर दी। अतः उसने सबसे पहला काम किया कि तीन रंगा हुआ सियार लेकर के भेड़िया के सामने उपस्थित हुआ। भेड़िया ने कहा कि ये क्या करेंगे? उसने कहा कि महाराज आप चिंता मत कीजिए। पहला रंगा सियार पीले रंग से रंगा हुआ था, अर्थात वह कवि, लेखक और विद्वान का प्रतिनिधित्व करता था। दूसरा रंगा हुआ सियार नीले रंग का रंगा हुआ था, वह मीडिया और पत्रकारों का प्रतिनिधित्व करता था। तीसरा सियार हरे रंग का रंगा हुआ था, जो धर्म से संबंधित बातें किया करता था। अब तीनों सियारों के साथ लेते हुए उसने कहा कि महाराज आप चिंता मत करिए, मैं आपकी थोड़ी वेशभूषा बदलूंगा। उसने सबसे पहला काम किया कि भेड़िए के सिर पे तिलक लगाया।
उसके गले में कंठी माला डाला और उसके मुंह में घास का तिनका रख दिया और कहा कि महाराज चलिए अब चुनाव प्रचार के लिए चला जाए। भेड़िया आगे आगे और चारों सियार उसके पीछे पीछे भेड़िया संत की जय, भेड़िया संत की जय करते हुए चलते चले। इतने बीच में भेड़ ने कहा कि अरे देखो देखो भागो, अब तो भेड़िया आ गया, अब तो जान बचाने के लाले पड़ जाएंगे। सियार ने रोकते हुए कहा, रुको रुको, हमारे भेड़िया का चरित्र बदल गया है। इन्होंने पिछले आठ दिन से कुछ भी नहीं खाया, घास से ही काम चला रहे हैं। इन्होंने शिकार बंद कर दिया और अपने पूर्वजों के किए गए कृत्यों पर ये काफ़ी दुखी हैं। भेड़ सियारों को सुनने के लिए रुक गए और उन्होंने कहा कि देखो हमारे भेड़िया जी इस वन क्षेत्र के राजा होंगे, यदि आप इनका चुनाव करेंगे तो ये आपकी रक्षा करेंगे और तो आपके सामने रक्षा का कोई ऑप्शन तो है ही नहीं। तो भेड़ ध्यान से उनकी बात सुनने लगे। नए नए भेड़ को देखते हुए भेड़िए के मुंह से लार भी टपक रहा था, लेकिन क्या करे, वह लार को किसी भी तरीके से अपने गले में निगल लेता था। पीले वाले रंगे सियार की बोलने की बारी आई तो पीला वाला रंगा सियार अपनी आदत से लाचार और वो हुआ हु हुआ हु करने लगा, जैसा कि सियार अक्सर बोला करते हैं। किसी तरीके से बूढ़े सियार ने उसे इशारा करते हुए कहा कि तुम्हें ऐसा नहीं करना है, और बूढ़े सियार ने हस्तक्षेप करते हुए कहा कि देखिए ये कवि हैं, ये कोरस में गा रहे हैं। नीले रंग से रंगे हुए सियार ने कहना शुरू किया कि यदि आप इनको चुनेंगे तो आपका भला ही भला होगा। तीसरे हरे रंग से रंगे हुए सियार ने ये कहा कि आप इनका चुनाव करेंगे तो स्वर्ग में आपका चुनाव होगा। इसी तरीके से तीनों सियार ने अपनी अपनी बात कही। भेड़ काफ़ी ध्यान से चारों सियार की बात सुन रहे थे। अब वन क्षेत्र में पंचायत का चुनाव हुआ और चुनाव का निर्णय होना क्या था, भेड़िया जीत गया। और भेड़िया के जीतते ही भेड़िया ने सबसे पहला कानून पारित किया कि सुबह सुबह नाश्ते के लिए एक कोमल भेड़ का बच्चा हमारे समक्ष लाया जाए, दोपहर के खाने के लिए एक पूरा का पूरा बड़ा भेड़ तथा रात में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए आधा भेड़ हमारे बीच में लाया जाए। कहानी यही समाप्त होती है और कुल मिलाकर के हरिशंकर_परसाई जी अपने व्यंग्य के माध्यम से यह कहना चाहते हैं कि चुनाव में बड़े-बड़े घोषणाएं और बड़े-बड़े वादे किए जाते हैं, लेकिन चुनाव परिणाम आने के बाद जब सरकार बनती है तो क्या होता है वो आप सभी जानते हैं।